Welcome to A plus grade education centre. आज हम क्लास नाइन की प्रश्नावली एक दशमलव पाँच के क्वेश्चन नंबर पाँच को सॉल्व करेंगे। आपका क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित के हरों का परिमेयीकरण कीजिए। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने हर का परिमेयीकरण सीखा था, हमने जाना था कि परिमेयीकरण क्या होता है, हमने दूसरा जाना था कि आखिर हम परिमेयीकरण क्यों करते हैं, और फिर हमने परिमेयीकरण करना भी सीखा था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है एक बटे रूट सात, इसको आपको हर का परिमेयीकरण करना है। तो देखिए कैसे करते हैं हर का परिमेयीकरण। आपको क्या करना है, जो हर में संख्या लिखी हुई है उसका ऊपर नीचे अंश और हर में गुणा कर देना है, ठीक है। तो रूट सात का और ऊपर और नीचे आपने गुणा कर देना है। इस तरह से आप हर का परिमेयीकरण करेंगे। अब आप इसको सॉल्व करेंगे। एक का गुणा रूट सात से होगा तो रूट सात आ जाएगा, और जब रूट सात का गुणा रूट सात से होगा तो क्या आएगा, सात आएगा। ये भी आपने पिछली क्लास में देखा था कि अगर रूट सात का गुणा हम रूट सात से कर रहे हैं तो ये क्या होगा, ये इस तरह से रूट के अंदर दोनों संख्याएं आ जाएंगी। और जब वर्गमूल के अंदर दो संख्याएं होती हैं, मतलब वर्गमूल के अंदर जब संख्या जोड़े में होती है तो हम वहां से जोड़े से बाहर निकाल लेंगे, एक जोड़ा इसका बाहर निकल आएगा, सात आ गया, ठीक है। तो इसीलिए जब रूट सात का रूट सात से हमने गुणा किया तो क्या आ गया, सात आ गया। अब ये सॉल्व नहीं होगा आपका, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम करते हैं इसका दूसरा क्वेश्चन। देखिए दूसरा क्वेश्चन आपका दूसरे प्रकार का है, तो इसको भी देख लीजिए आपने कैसे किया था। जो इस तरह का आपका क्वेश्चन था उसमें आपने जो आपका हर दिया हुआ था उसमें हर में जो संख्या दी गई है उसका चिन्ह चेंज करके, चिन्ह बदल करके उसका अंश और हर में गुणा करना है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, रूट सात माइनस रूट छह। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, रूट सात प्लस रूट छह, और इसी संख्या का आपको नीचे भी गुणा कर देना है, ठीक है ना। मतलब हर में जो संख्या दी गई है आपको उसका चिन्ह बदल करके अंश और हर में गुणा कर देना है, ठीक है ना। अब देखिए गुणा करेंगे तो एक का गुणा जब इस पूरे टर्म से होगा तो ये टर्म पूरा आ जाएगा, रूट सात प्लस रूट छह, ठीक है। अब इसी तरह से नीचे वाले टर्म का हम गुणा करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिख दिया हमने रूट सात माइनस रूट छह गुणा रूट सात प्लस रूट छह। अब यहाँ पर देखिए अगर हम रूट सात को ए माने और रूट सात को बी माने तो यहाँ पर क्या आइडेंटिटी सर्वसमिका लग जाएगी, ए माइनस बी और ए प्लस बी। तो हम उस सर्वसमिका का यूज करते हैं, आपने इसको पिछली क्लास में पढ़ा हुआ है।
A minus B A plus B बराबर होता है ए का वर्ग यानी A square minus B square, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए क्या है हमारा, रूट सात है, ठीक है। तो देखिए ऊपर वाले को हमने रूट सात प्लस रूट छह ऐसे ही लिख दिया। अब नीचे वाले को देखिए, ए का मान कितना है यहाँ पर, रूट सात है, ठीक है ना। ये क्या लिखा है, ए माइनस बी, तो यहाँ पर रूट सात है तो रूट सात का वर्ग कर देंगे। ए है आपका रूट सात माइनस बी स्क्वायर, तो बी क्या है, रूट छह, तो ये हो जाएगा रूट छह का वर्ग। अब आप इन दोनों का वर्ग कर देंगे तो यहाँ पर ये रूट सात हो गया प्लस रूट छह, ऊपर वाला ऐसे ही लिख दिया अंश। अब हर का देखिए रूट सात का वर्ग होगा तो क्या आ जाएगा सात, और जब रूट छह का वर्ग होगा तो ये आ जाएगा छह, ठीक है। तो यहाँ से सात में से छह घट जाएगा तो एक आएगा, तो आपका आंसर हो गया रूट सात प्लस रूट छह, बटे में एक आएगा और एक को हम नहीं लिखते, एक का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो आपका तीसरा क्वेश्चन है एक बटे अंडर रूट के अंदर पांच प्लस अंडर रूट के अंदर दो। तो यहाँ पर भी देखिए अब आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर हर में जो संख्या दी है वो प्लस का साइन लगा हुआ, तो अब हम क्या करेंगे, माइनस का साइन, विपरीत चिन्ह का गुणा करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस संख्या को हमने इसी तरह से लिख दिया। अब यहाँ पर जो गुणा करेंगे उस संख्या का चिन्ह बदल करके, यहाँ प्लस का चिन्ह है तो अब यहाँ पर जो गुणा होगा उसमें माइनस का चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना। तो माइनस का चिन्ह लगा करके ऊपर नीचे आपको गुणा कर देना है। अब इसका गुणा कर देंगे तो एक का गुणा जब इस पूरे टर्म में होगा तो ये तो रूट पांच माइनस रूट दो ही आ जाएगा। अब यहाँ पर फिर से देखिए a plus B A minus B की सर्वसमिका लगेगी तो क्या होती है, अभी आपने पिछले सवाल में देखा था a plus B A minus B बराबर होता है A square minus B square, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसी तरह से ए स्क्वायर मतलब रूट पांच का स्क्वायर यानी रूट पांच का वर्ग माइनस बी मतलब रूट दो का वर्ग। तो यहाँ पर देखिए रूट पांच माइनस रूट दो, ये तो हमारा ऐसा ही रहेगा। यहाँ पर रूट पांच का जब वर्ग होगा तो आ जाएगा पांच और रूट दो का जब वर्ग होगा तो आ जाएगा दो। रूट पांच माइनस रूट दो, पांच में से दो गया तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब आपका चौथा क्वेश्चन है एक बटे अंडर रूट के अंदर सात माइनस दो। तो यहाँ पर देखिए इसको भी हम उसी तरह से सॉल्व करेंगे। एक बटे अंडर रूट के अंदर सात माइनस दो, हर के हर में जो संख्या लिखी हुई है उसका चिन्ह बदल के ऊपर नीचे गुणा, तो यहाँ पर चिन्ह माइनस का है तो यहाँ पर चिन्ह आपका क्या हो जाएगा, प्लस का कर देंगे, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर रूट सात प्लस दो हो जाएगा। अब हम इसका गुणा करेंगे तो एक का गुणा जब रूट सात और प्लस दो से होगा तो वही आ जाएगा। और नीचे फिर से हम वैसे ही लिख देते हैं, रूट सात माइनस दो और रूट सात प्लस दो। अब यहाँ पर भी हम एक सर्वसमिका लगा देंगे, ए माइनस बी और ए प्लस बी, ठीक है। तो क्या होती है आपकी सर्वसमिका, A minus B A plus B बराबर होती है A square minus B square. तो इसी तरह से यहाँ पर देखिए ये रूट सात प्लस दो तो आपका लिखा ही रहेगा, और यहाँ पर रूट सात क्या है, ए है, तो रूट सात का वर्ग माइनस बी क्या है, दो है, तो दो का वर्ग। अभी हम इसको और सॉल्व करेंगे, अंडर रूट के अंदर सात प्लस दो, नीचे सात का वर्ग क्या होगा सात, और दो का वर्ग क्या हो जाएगा चार। सात में से चार घट जाएंगी तो तीन, तो अंडर रूट सात प्लस दो बटे तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा।
तो उम्मीद है कि आपको चारों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको इन क्वेश्चंस में कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको क्लास नाइन्थ के आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.